पाँच साल की बच्ची के रेप के मामले में पर्ल वी पुरी को जेल हुई थी। आज बेल पर सुनवाई थी और खबर आ रही है कि पर्ल वी पुरी को बेल मिल गई है। पहले दो बार पर्ल वी पुरी की बेल रिजेक्ट हो गई थी। चार जून को पर्ल वी पुरी को उन्हीं के दोस्त के घर से अंबोली से मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया। उनके ऊपर पॉक्सो एक्ट लगाया गया है। माइनर के साथ रेप का इल्जाम उनके ऊपर लगाया गया था। पाँच तारीख को पर्ल वी पुरी को कोर्ट में पेश किया गया था, तब उनके वकील ने बेल की अर्जी की थी, लेकिन उनकी बेल रिजेक्ट हो गई। उसके बाद 11 तारीख को भी सुनवाई थी, उस दिन भी बेल रिजेक्ट हो गई। लेकिन आज खबर आ रही है कि पर्ल वी पुरी को बेल मिल चुकी है। आपको बता दें कि एकता शर्मा नाम की एक्ट्रेस है, उनके पति अनिल दोंडे ने पर्ल वी पुरी पर इल्जाम लगाया है कि उनकी पाँच साल की बेटी जब अपनी माँ के साथ शूटिंग के सेट पर गई, जो शूटिंग पर्ल वी पुरी के सीरियल की हो रही थी बेपनाह प्यार, जिसमें एकता शर्मा भी एक किरदार निभा रही थी, उसी दौरान बच्ची ने पर्ल वी पुरी के साथ एक सेल्फी लेने के लिए रिक्वेस्ट किया, क्योंकि वो फैन थी, इसलिए पर्ल वी पुरी सेल्फी देने के नाम पर उसे अपनी वैनिटी में लेकर गया, जहां पर उसने बच्ची के साथ ये सब किया। अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स, इस पूरे मामले में बच्ची की मॉम और बच्ची के जो पिता हैं दोनों अलग-अलग दिशा में बात कर रहे हैं, जहां मां का कहना है कि पर्ल वी पुरी इनोसेंट है, मेरे पति ने पर्ल वी पुरी पर यह झूठा इल्ज़ाम लगाया है क्योंकि मेरे और मेरे पति के बीच तलाक हो गया है, हम अलग रहते हैं और बच्ची की कस्टडी का मामला कोर्ट में चल रहा है, इसीलिए ये प्रूफ करने के लिए कि मैं गैर जिम्मेदार मां हूं और सेट पर बच्ची को ले जाना सुरक्षित नहीं है, मेरे पति ने ये झूठा इल्ज़ाम लगाया है। वहीं पति का भी स्टेटमेंट आया है जिसमें उन्होंने बताया कि बच्ची ने खुद उन्हें बताया कि उसके साथ ये सब हुआ। मेडिकल एग्जामिनेशन बच्ची का करवाया गया जिसमें ये बात कंफर्म हुई कि जो बच्ची कह रही है वो सही है, उसको मोलेस्ट किया गया है और उसके बाद ही पर्ल वी पुरी पर ये इल्ज़ाम लगाया गया है। पूरी इंडस्ट्री इस वक्त पर्ल वी पुरी के सपोर्ट में है। एकता कपूर, दिव्या खोसला जैसे बड़े इंडस्ट्री के नामी लोग जो हैं वो पर्ल वी पुरी को सपोर्ट कर रहे हैं और ये भी कहा गया कि पर्ल के घर में देखरेख करने वाला कोई नहीं है, उनकी मॉम को कैंसर है और कौन उनकी वकालत करेगा, कौन इस केस को देखेगा, ये सब मामला भी पर्ल को ही देखना पड़ेगा, इसीलिए पर्ल का बाहर रहना बहुत ज़रूरी है। तो फाइनली आज पर्ल वी पुरी को बेल हो गई है।